हेलो फ्रेंड्स इस वीडियो में मैं बताऊंगा कि आप टिक टॉक में डाटा कैसे सेव करेंगे अपने मुवाइल की डाटा को कैसे सेव करेंगे आप टिक टॉक यूज करते हैं तो आपकी डाटा बहुत जादा खर्च हो जाती है खतम हो जाती है तो उसे कैसे सेव करेंगे तो नमस्कार दोस्तों आप सभी का online work YouTube channel में बहुत-बहुत स्वागत है तो उसके दो तरीके हैं तो चलिए हम बताते हैं कौन-कौन सी तरीके हैं तो friends सबसे पहले तो हम चलते हैं अपने TikTok में और TikTok के app में जाते हैं तो एप में क्लिक करते ही क्लिक करने के बाद हमें क्या करना है नीचे मी में जाएंगे और मी में जाने के बाद सबसे उपर आप three dot देख रहे हैं तो हम three dot में जाएंगे उपर और three dot में जाते ही देखिए यहां पर scroll down करने के बाद data saver आ रहा है तो data saver पर जाएंगे और data saver पर जाने के बाद दिए दिखिए data saver यहाँ पर हम इसको enable कर देंगे enable करते ही आपकी जो है आपकी जो data जो है बहुत कम खाएंगे बचेंगे और दूसरी तरीका क्या है कि दूसरी तरीका यह है कि हम चलेंगे अपने play store में और play store में जाने के बाद tik-tok light हम इसे install कर लेंगे tik-tok light जैसे आप install करेंगे तो इससे भी आपकी data जो है बहुत कम खाएंगी तो यह रही दो तरीके tik-tok में data कम खर्च करने की तरीका तो दोस्तो उमीद करता हूँ कि यह चोटी सी वीडियो आपको जरूर अच्छी लगी होगी अगर यह वीडियो अच्छी लगी तो इस चैनल को subscribe करें वीडियो को like करें तक इस तरह की और भी वीडियो में आप लोगों के लिए लाता रहूं तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए दोस्तो बावावाई